हेलो बच्चे, कैसे हैं आप लोग? <clears throat> उम्मीद है आप लोग अच्छे ही होंगे। चलिए जल्दी से बच्चे आप लोग लाइव आ जाइए ताकि क्लास को आगे कंटिन्यू किया जा सके। फटाफट लेट मत कीजिएगा बच्चे, जल्दी से आप लोग लाइव आइए, बिल्कुल समय बर्बाद मत कीजिएगा। Abhiraj Patel ji good morning sir, बिल्कुल गुड मॉर्निंग बच्चे। <clears throat> प्रियंका, प्रियंका राज जी आपको भी good morning. Sunny Kumar good morning. चलिए बच्चे बिल्कुल समय बर-, बर्बाद मत कीजिए, जल्दी से आप लोग लाइव आइए ताकि बच्चे क्लास को आगे कंटिन्यू किया जा सके। <clears throat> ठीक है, चलिए। सत्यम सिंह, अर्चना पांडे जी बिल्कुल गुड मॉर्निंग बच्चे। चलिए अगर हम बात करते हैं बच्चे आगे, ज़रा ध्यान से आप लोग सुनिएगा मेरी बातों को। कल मैंने आपको क्वेश्चन पाँच तक के सारे क्वेश्चंस करवा दिए थे। अब बच्चे हम लोग बात कर रहे होंगे क्वेश्चन नंबर छः से। ठीक है बच्चे। बच्चे क्या क्वेश्चन आपको पूरी तरीके से साफ-साफ दिख रहा है? क्या बच्चे क्वेश्चन आपको पूरी तरीके से साफ-साफ दिख रहा है या मुझे जूम करना पड़ेगा बच्चे? दिक्कत हो रही है उसमें।
दूसरा वाला भी बड़ा।
चलिए अब ज़रा आ, नहीं सर, हाँ बिल्कुल बच्चे जूम करिएगा। ठीक है बच्चे, मैंने जूम कर दिया क्वेश्चनों को, ज़रा ध्यान से आप लोग अब सुनेंगे मेरी बातों को और समझने की बच्चे कोशिश करेंगे। ठीक है बच्चे, क्वेश्चन ये है पहला नंबर क्वेश्चन कि आपको दिया हुआ है A B is equal to B F. बच्चे एक पहले मैं आपको डायग्राम बना दूं, पुनः मैं इसके बारे में डिस्कस करूं बच्चे। ठीक है, देखिए जरा ध्यान से आप लोग बच्चे, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था बच्चे, ऐसा एक डायग्राम बनाया गया था आपका, अगर आप ध्यान से देखें तो। यस नो बच्चे, ये आपका है ए, ये आपका है बी, ये आपका है सी पुनः बच्चे ये आपका हो गया डी, यह आपका ई और यह है बच्चे आपका एफ। जहां बच्चे आपसे ये कहा जा रहा है कि A V is equal to B F, A V is equal to B F four is to one है। अच्छा बच्चे ए वी के साथ बी एफ का रेशियो दिया हुआ है, तो बच्चे अगर ये आपका वन होगा तो बच्चे ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा तीन। कैसे बच्चे, टोटल ए वी की लंबाई बच्चे आपका दिया हुआ है, टोटल ए वी की लंबाई आपका चार दिया है और बी एफ की लंबाई जो आपका है वह आपका दिया हुआ है एक। तो बी एफ की लंबाई अगर एफ है और टोटल चार है बच्चे, तो इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। पुनः ए ई के साथ ए सी का रेशियो, तो ए ई आपका दिया हुआ है दो, अगर ए ई दो है बच्चे तो ये भी आपका दो हो जाएगा और इसके टोटल जो लंबाई है इसकी वह पाँच है बच्चे, तो यह कितना आ जाएगा, यह आपका आ जाएगा तीन। ठीक है बच्चे, पुनः हम लोग आगे बढ़ रहे होंगे और बच्चे इसमें दिया हुआ है कि आपका बीडी के साथ डीसी का रेशियो, बीडी के साथ डीसी का रेशियो ये दिया हुआ है बच्चे दो अनुपात कितना है बच्चे, तीन। दो अनुपात क्या है बच्चे, तीन है। इतनी सी बात आपको लिखी हुई है। तो त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल अगर एक सौ चौवालीस, डी ई एफ का क्षेत्रफल एक सौ चौवालीस है तो ए बी सी का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। चलो कोई नहीं बच्चे, अब हम लोग आते हैं सीधा साइड में। उम्मीद है आप लोगों ने क्वेश्चन देख लिया होगा, चलो अच्छी बात है। लिखा हुआ है बच्चे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल जो है बच्चे लिखा है एक सौ चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चे, तो आपसे पूछता है त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल जो है आपको ज्ञात करके बताना है कि कितना होगा। बस इतनी सी बच्चे क्वेश्चन थी इसमें। ठीक है बच्चे, <coughs> अब बच्चे जरा ध्यान से आप लोग सुनो मेरी बातों को। सबसे पहला कह रहा था एबी के साथ जो बीसी का, एबी के साथ जो आपका बीएफ का रेशियो था वह आपका था वन इज टू फोर, मतलब ये वन हो गया तो वो थ्री हो गया। फिर एई के साथ एसी का रेशियो था, एई के साथ एसी का जो रेशियो था वह आपका था दो अनुपात पाँच, तो यह दो अनुपात तीन हो जाएगा। और बीडी के साथ डीसी का जो रेशियो है वो दो अनुपात तीन है। अब बच्चे आप सारे बच्चे ध्यान से मेरी बातों को समझेंगे। देखिए बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं, बच्चे एक चीज जरा ध्यान से आओ पहले आप लोग, अगर मैं आपसे कहूं कि बिना समय गंवाए हुए आप एक जगह आ जाओ पहले। अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं कि मान लो बच्चे ये एक आपका ट्रायंगल है, ध्यान से देखिएगा जरा, और ये बच्चे आपका दिया हुआ है ऐसे, ठीक है।
अगर बच्चे, या फिर एक काम करते हैं हम लोग, इसमें से दो लाइन पहले गायब कर देते हैं, ठीक है। अगर बच्चे मैं ये कहता हूं कि ये दो अनुपात तीन है, ध्यान से देखिएगा आप लोग, और यह मान लो बच्चे एक अनुपात आपका दो दिया हुआ है, तब मान लो बच्चे अगर मैं कहूं इसको एरिया ऑफ ए है, अगर बच्चे इसको अगर मैं एरिया ऑफ ए मान लूं तो बच्चे इसके अकॉर्डिंग क्षेत्रफल क्या होगा? तो बच्चे अगर मुझे कहा जाए एक के क्षेत्रफल अपॉन टोटल क्षेत्रफल चाहिए, तो बच्चे ए का एरिया कैसे निकालोगे? तो ये बातें मैंने कल आपको बहुत अच्छे तरीके से बताई थी बच्चे। जब भी एरिया के रेशियो के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे तो पहले इसको और इसको आपस में गुना कर देंगे, तो एक में दो से गुना करेंगे तो दो अपॉन, अब पूरा कितना है बच्चे, तीन और दो पाँच, तीन और दो पाँच और दो और एक तीन, तीन और दो कितना हो गया बच्चे, तो तीन और दो पाँच और दो और एक तीन, तो यानी कि पाँच तिया कितना हो जाएगा आपका पंद्रह आ जाएगा। यानी कि बच्चे अगर मैं आपसे कहूँ, अगर बच्चे मैं आपसे कहूँ, अगर बच्चे मैं आपसे कहूँ कि इस वाले के अकॉर्डिंग, अगर बच्चे मैं आपसे कहूँ कि इस वाले के अकॉर्डिंग, इस वाले के अकॉर्डिंग अगर पूरे का एरिया आपको चाहिए तो हमने रेशियो में बताया था कि इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इस पूरे से इस पूरे को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है बच्चे। चलिए अब जरा ध्यान से आप लोग सुनेंगे मेरी बातों को। ये हो गया बच्चे ए का एरिया, किसका एरिया हो गया बच्चे, ए का एरिया हो गया। ये आपका था बच्चे वन इज टू टू। अगर बच्चे मैं आपसे कहूं यहां से एक लाइन खींच दो आप ऐसे, यहां से अगर एक लाइन खींच दो, जैसे ये आपका एरिया ऑफ ए था, अगर बच्चे मैं आपसे कहूं ये एरिया ऑफ आपका बी है, ठीक है बच्चे, तब अगर मान लो अगर यहाँ पे रेशियो दिया हुआ है बच्चे कि यहाँ पे रेशियो है दो अनुपात तीन, अगर बच्चे यहाँ पे रेशियो है दो अनुपात तीन, तब उस कंडीशन में जरा ध्यान से देखना बच्चे, अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ इसका रेशियो जो है बच्चे दो अनुपात तीन, तब देखो बच्चे ये जो आपका बी वाला है, ये जो आपका क्या है बच्चे, ये जो आपका बी वाला एरिया है, ये वाला एरिया, इस वाले बच्चे एरिया के अकॉर्डिंग, इस वाले एरिया के अकॉर्डिंग अगर हमें पूरे के एरिया के बारे में डिस्कस करें तो बच्चे एक समय के लिए आप ये वाली लाइन भूल जाओ। अगर आप इसे इस वाली लाइन को भूलते हो तब क्या होगा बच्चे, तब इसके अकॉर्डिंग अगर आपसे कहा जाए कि बी का एरिया कितना होगा तो दो दूना चार, दो दूना चार और टोटल तीन और दो कितना हो गया, पांच हो गया, और दो और एक तीन, तो पांच या कितना हो गया बच्चे, पंद्रह हो जाएगा।
ठीक है, मतलब मेरा कहने का बच्चे मतलब ये है कि अगर बच्चे मैं आपसे कहूं कि कुल मिलाकर ये है कि जैसे मान लो एक लाइन आपका ये दिया हुआ था, एक लाइन आपका ये दिया था, जहां ये बच्चे आपका ए था, ये आपका बी था, तो बच्चे इसके अकॉर्डिंग पूरे वाले ट्रायंगल का एरिया दो दूना चार और टोटल हो गया बच्चे तीन और पांच, तो पांच या पंद्रह। तो यही कहने का बच्चे मतलब है कि चाहे आपको एक डायग्राम दिया जाए, दो डायग्राम दिया जाए या तीन डायग्राम दिया जाए, आप चाहे तो बहुत आसानी से इन बातों को कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे। अब अगर आप समझ गए होंगे, देखो जो बच्चा कल नहीं आया था उसकी तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे पास है नहीं बच्चे, मैं आप साफ साफ कह दूं आपको। लेकिन जो भी बच्चे कल आए थे पढ़ने के लिए, उन सारे बच्चों को ये बातें समझ में आएगी साफ साफ बच्चे, ठीक है। एवरीबॉडी, अगर कोई भी बच्चा अगर आया होगा कल पढ़ने के लिए, तो जरा ध्यान से देखो बच्चे, मैं क्या करता हूं, चलो अगर बच्चे मैं कहूं आपसे कि ये वाला एरिया अगर ए है, ये वाला अगर एरिया बी है और ये वाला अगर एरिया क्या है बच्चे, सी है। अगर आपके पास ये तीनों लिखा हुआ है कि पहला एरिया जो है कि ए है, बैकग्राउंड कलर चेंज, ठीक है बच्चे। अगर मैं आपसे कहता हूं, क्या कहता हूं बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं कि ये वाला एरिया ए, ये वाला एरिया बी और ये वाला एरिया सी है, तब जरा ध्यान से आप लोग सुनो मेरी बातों को। अगर बच्चे जरा ध्यान से सुनना मेरी बातों को एवरीबॉडी, ठीक है। देखो बच्चे, अगर मैं आपसे कहूं <clears throat> कि ए के अकॉर्डिंग पूरा का एरिया कितना होगा, तो ध्यान से देखो, अगर मुझे ए का एरिया चाहिए, अगर बच्चे मुझे ए का एरिया चाहिए तो बच्चे इतना ही का एरिया चाहिए, तो दो में अगर एक से गुना करेंगे तो कितना हो गया बच्चे, दो। दो में एक से गुना करेंगे तो बच्चे कितना हो गया, दो। और पूरे की लंबाई, तो पूरे की लंबाई तो बच्चे दो और एक, सॉरी तीन और दो पाँच, तीन और दो पाँच, तीन और दो, यहां से यहां तक बच्चे पाँच, और ये वाली लंबाई कितनी होगी, तीन और एक चार, यानी कि बच्चे पांच चौक बीस, तो ये दो बच्चा कितना हो जाएगा बच्चे, बीस हो जाएगा। अगर बच्चे मैं एरिया ऑफ बी की बात करूं, ध्यान से सुनना आप लोग मेरी बातों को, अगर बच्चे मैं आपसे एरिया ऑफ बी की बात करूं तो बच्चे एरिया ऑफ बी का मतलब ये है बच्चे, एरिया ऑफ बी का मतलब ये है, क्या है बच्चे, ये वाला एरिया, जरा ध्यान से आप देखिएगा बच्चे, अगर मैं आपसे कहूं बच्चे एरिया ऑफ बी ये है, तब बच्चे इसका एरिया कितना होगा, तो तीन तिया कितना हो गया बच्चे, नौ, तो नौ बटा और टोटल एरिया अगर बात करें बच्चे तो ये है तीन और दो पांच, तीन और दो पांच और तीन और दो पांच, यानी कितना हो गया बच्चे, यह आपका आ जाएगा पच्चीस, यानी कि बच्चे कितना हो जाएगा, तो नौ बटा पच्चीस आ जाएगा।
ठीक है बच्चे, अगर मैं नेक्स्ट की बात करता हूं सी के एरिया के बारे में, अगर बच्चे मैं बात करूं आपसे कि सी का एरिया हमें कितना होगा, तो बच्चे अगर मैं आपसे कहूं कि बच्चे सी का एरिया कितना होगा, तो जरा ध्यान से देखो। अगर सी का एरिया हमें चाहिए बच्चे, ये वाला एरिया अगर मुझे चाहिए, ध्यान से देखना बच्चे, अगर मैं आपसे कहूं बच्चे कि मुझे ये वाला एरिया चाहिए, तब आप देखो तीन दूना कितना है छः, और टोटल कितना होगा बच्चे, तो तीन और एक चार, तीन और एक चार और तीन और दो पाँच, यानी चार पंचे कितना हो गया बच्चे, बीस हो गया। ठीक है, अब आप खुद सोचकर देखो कि बच्चे जो नीचे वाला एरिया है ना, ये नीचे वाला एरिया ये टोटल एरिया था, यहां भी नीचे वाला एरिया टोटल एरिया था, यहां भी नीचे वाला एरिया टोटल एरिया था। तो बच्चे एक चीज जरा ध्यान से आप लोग सोचना समझना और फिर पुनः मुझे आप बताना कि बच्चे एक बार एरिया 20 आया और एक बार एरिया 25 आया, ऐसा कैसे हो गया भाई? ऐसा ये तो गलत बात है ना बच्चे कि एक बार एरिया 20 होगा और एक बार एरिया 25 होगा। तो बच्चे हमारा कहने का बच्चे मतलब ये रहा कि नीचे वाला एरिया तो हर बार क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो सेम करने के लिए बच्चे हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ बच्चे हम पाँच से गुना करेंगे तो यहाँ भी कितने से हो जाएगा, पाँच से। यहाँ बच्चे हम चार से गुना करेंगे तो यहाँ भी कितने से होगा, तो यहाँ भी बच्चे आपका आ जाएगा, यहाँ भी बच्चे हो जाएगा आपका चार से गुना। पुनः यहाँ कितने से गुना करेंगे, पाँच से, तो यहाँ भी बच्चे कितने से गुना हो जाएगा, पाँच। तो बच्चे इसका मतलब ये हो गया कि जो ए का एरिया आ गया वह दस हो गया, जो आपका बी का एरिया आ गया नौ चौक छत्तीस हो गया, और जो आपका सी का एरिया आ गया छः पंचे तीस हो गया। और टोटल एरिया कितना है, तो पच्चीस चौक सौ या बीस पंचे सौ जैसे कर ले, यानी कि टोटल एरिया कितना हो गया बच्चे, सौ। ठीक है बच्चे, क्या यहां तक सबको मेरी बात समझ में आ रही है? फटाफट बताओ, क्या बच्चे यहां तक सबको मेरी बात समझ में आ रही है? एवरीबॉडी जल्दी से बताइए बच्चे फटाफट कमेंट करके, क्या सारे बच्चे मेरी बातों को समझ पा रहे हैं या किसी को डाउट है? जल्दी से बच्चे कमेंट करके बताओ फटाफट। यस सर, क्लियर है, गुड धीरज जी। अब बच्चे मैंने क्या आपसे कहा कि देखो 30 और 10 कितना हो गया बच्चे, 40। 30 और 10 कितना हो गया, 40। 40 और 36 तो 76, 76 हो गया बच्चे। 40 और कितना हो गया, 36, यानी टोटल बच्चे जो एरिया होगा ये 76 हो जाएगा। मतलब area of A, area of B और एरिया ऑफ सी तीनों को मिलाने के बाद कितना हो गया बच्चे, 76। तो ये जो बचा इसका एरिया कितना हो गया बच्चे, जो ये बच गया है इसका एरिया हो गया 24। क्वेश्चन में बच्चे जो दिया था कि यह वाला एरिया जो है वह 24 नहीं है बच्चे, ये वाला एरिया जो है, जो ये वाला एरिया है बच्चे, ये वाला एरिया जो है बच्चे, यह कितना है, 24 नहीं है बच्चे, आपका दिया था 144 है। कितना है बच्चे, 144। तो देखो 12 यानी कि 6 गुना हो जाएगा बच्चे। कितना गुना होगा ये, 6 टाइम्स हो जाएगा। बोलो हाँ या ना बच्चे, बिल्कुल यह 6 गुना हो जाएगा। तो टोटल एरिया की अगर हमें बात करेगा तो टोटल एरिया में भी हम क्या कर रहे होंगे बच्चे, 6 से गुना कर देंगे तो द राइट आंसर इज 600। ठीक है बच्चे, 600 सेंटीमीटर स्क्वायर, और यही क्वेश्चन का आंसर होगा। बच्चे यहाँ पे जो 630 लिखा हुआ था, दरअसल ये 630 नहीं है बच्चे, 600 आपका है। कितना है बच्चे, 600। ठीक है बच्चे, यानी कि मैं आपको यहाँ पे लिख दूं 600 जो आपका ऑप्शन में था 600 सेंटीमीटर स्क्वायर, यही क्वेश्चन का आंसर है। ठीक है, हाँ बिल्कुल अभिराज पटेल जी, धीरज जी, सबसे पहले धीरज जी का आंसर आया था, फिर इसके बाद चितरंजन जी है, सबका आंसर है। अब तो बच्चे सारे बच्चों का आंसर आ रहा होगा, तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। बच्चे अगर समझ में आ गया तो जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ कि सर मुझे ये बातें समझ में आ गई, जल्दी से बताइए एवरीबॉडी। बिल्कुल समय बच्चे बर्बाद मत कीजिएगा, जल्दी से आप लोग बताएं कि मुझे ये बातें सर समझ में आ गई। एवरीबॉडी यस सर क्लियर है, धीरज कुमार जी कह रहे हैं। <clears throat> और बच्चे बताओ फटाफट, सारे के सारे बच्चे बताओ। सत्यम जी इनका भी क्लियर हो गया, अमनदीप जी का भी क्लियर है, सनी कुमार जी का भी क्लियर है, बहुत बढ़िया बच्चे। <clears throat> सोनी कुमारी जी समझ गए सर, ओके। सत्यम जी मामला क्लियर है गुरुजी, शाबाश। तो बच्चे अब मैं आपको बताता हूं कि फाइनली लास्ट में मैं क्या बताने जा रहा हूं कि बच्चे ये जो क्वेश्चन आया है वह 2018 के cgl मेंस के एग्जाम में बच्चे क्वेश्चन आया है। अगर मैं पहले ही कह देता कि बच्चे ये मेंस के एग्जाम का क्वेश्चन है तो आप बनाने से पहले 10 बार डरते सोचते, लेकिन बच्चे आपको बात यही है <clears throat> कि यह क्वेश्चन मेंस 2018 में आया हुआ है बच्चे। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अब समझ गए होंगे। चलिए बच्चे अगले वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखो बच्चे, ये क्वेश्चन तो आई थिंक निहायती आसान क्वेश्चन है, ठीक है बच्चे, काफ़ी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, इसमें तो उतना दिमाग लगाने की ज़रूरत है ही नहीं बच्चे। <coughs> जरा ध्यान से बच्चे देखिएगा, आप लोग मेरी बातों को सुनने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है बच्चे। चलो मैं डायग्राम बना ही देता हूं अलग से। बच्चे दिए गया डायग्राम जो आपका दिया गया है बच्चे, एक डायग्राम कुछ इस प्रकार से बनाया गया है, ठीक है बच्चे, जिसमें आपका कह रहा है ये आपका ए है, ये आपका बच्चे यूं यूं, यह आपका ई है, यह बच्चे आपका एफ है, यह बच्चे आपका डी है, यह बच्चे आपका बी फॉर बॉम्बे और सी फॉर कलकत्ता, ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक है बच्चे। अब दिए गए चित्र में ए ई और ई वी का रेशियो है तीन अनुपात दो, यानी कि बच्चे इसका जो रेशियो है वह हो गया तीन अनुपात क्या है बच्चे दो। ए एफ और एफ सी का रेशियो है बच्चे वन इज टू फाइव, क्या है बच्चे वन इज टू फाइव। और तीसरा जो आपका दिया है बी डी और डी सी का ratio four is to three, four is to three, तो ये बच्चे हो गया आपका फोर इज टू थ्री, ठीक है बच्चे। हाँ ए ई, ए ई के साथ ई वी का रेशियो दिया हुआ है, ए ई के साथ ई वी का रेशियो तीन अनुपात दो, ए एफ के साथ एफ सी का ratio one is to five और बी डी के साथ डी सी का जो रेशियो है फोर इज टू थ्री है। अब कहता है, सॉरी, अब आपसे कहता है E F C D, E F C D के साथ ए बी सी के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। चलो बच्चे बहुत बढ़िया, अब हम लोग पुनः आगे बढ़ रहे होंगे। चलिए देखिए बच्चे, ये डायग्राम आपके पास पड़ा हुआ है। आपसे गुरुजी आप इतना अच्छे से समझाते हैं कि कोई भी क्वेश्चन हो आंसर आसान लगने लगता है। अच्छा, कोई भी क्वेश्चन हो आसान लगने लगता है। चलिए सत्यम जी बहुत बढ़िया। अब जरा ध्यान से आप लोग सुनेंगे मेरी बातों को कि बच्चे आप एक चीज जरा ध्यान से सोचना। अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं, क्या कहता हूं बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं, क्या कहता हूं बच्चे, कि मान लो अगर ये है आपका एरिया ऑफ ए, ठीक है बच्चे, ये है आपका एरिया ऑफ बी, ठीक है, तो आप पहले मुझे ये बताओ कि अगर मैं आपसे कहता हूं बच्चे मुझे एरिया ऑफ ए अगर पता करना हो तो क्या करेंगे? तो बच्चे तीन में एक से गुना करोगे, तो तीन में एक से गुना करेंगे तो तीन, और टोटल एरिया हो जाएगा तीन और दो पांच और पांच और एक छह, तीन और दो पांच, तीन और दो पांच, तीन और दो कितना हो गया बच्चे पांच, और पांच और एक छह, छह पंचे कितना हो गया बच्चे तीस आ जाएगा। ठीक है, अगर बच्चे मैं एरिया ऑफ बी के बारे में आप लोगों से डिस्कस करूं, किसके बारे में बच्चे? एरिया ऑफ बी के बारे में, तो देखो तीन और दो पांच, तीन और दो पांच और चार और तीन सात, तीन और दो कितना हो गया बच्चे पांच, तीन और दो पांच और चार और तीन सात, सात पचे पैंतीस, यानी कि बच्चे कितना होगा, नीचे वाला एरिया तो आपका पैंतीस आ जाएगा और ऊपर वाला एरिया कितना होगा तो चार दूनी आठ आ जाएगा। यस नो बच्चे? तो उम्मीद है आप सारे बच्चे मेरी बातों को समझ गए होंगे। ठीक है बच्चे, अब पुनः बच्चे मैं इसमें आगे बढ़ता हूं। तो जरा ध्यान से बच्चे देखो, नीचे वाला एक बार एरिया जो आ गया तीस आ गया और एक बार बच्चे एरिया पैंतीस हो गया। ये तो बच्चे गलत बात है ना कि एक बार एरिया तीस और एक बार बच्चे एरिया पैंतीस कैसे हो जाएगा। तो बच्चे पहले हम लोग एक काम करते हैं, क्या करते हैं बच्चे, इसको क्या मैं एक बटा दस लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं बच्चे, एक बटा दस लिखने में मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है भाई, ज्यादा दिक्कत हो तो यो काट दो, कट गया तो एक बटे बच्चे दस आ गया। अब आप अगर मैं आपसे कहूं बच्चे ये पैंतीस है, अगर बच्चे ये आपका पैंतीस है, अगर बच्चे ये आपका पैंतीस है तो बच्चे एक काम करो, यहां दो से गुना कर दो तो बच्चे यहां भी दो से हो जाएगा, यहां बच्चे सात से गुना कर दो तो यहां भी सात से हो जाएगा। तो बच्चे नीचे वाला एरिया तो आपको पता ही हो गया कि बच्चे नीचे वाला एरिया कितना हो गया, सत्तर आ गया। चलो ठीक है, यानी नीचे वाला एरिया बच्चे सत्तर हो गया। और ये बच्चे आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह और सात, आठ दूना सोलह, सोलह और चार बीस और तीन तेईस। अगर बच्चे ए और बी को मिलाने के बाद एरिया कितना है बच्चे, तो ए और बी को मिलाने के बाद जो एरिया है वह एरिया है बच्चे तेईस। ए और बी को मिलाने के बाद बच्चे एरिया कितना है, तेईस है, और टोटल एरिया सत्तर है। तो बच्चे अगर टोटल एरिया सत्तर है और ए और बी को मिलाने के बाद एरिया तेईस है तो ये क्या बचेगा, यह बच जाएगा सैंतालीस। यानी ये वाला एरिया कितना होगा बच्चे, सैंतालीस हो जाएगा। तो सैंतालीस और तेईस मिलाकर कितना हो जाएगा, सत्तर। तो आपसे पूछा गया था कि इस वाले एरिया के साथ पूरे वाले का एरिया ज्ञात करना है। तो इस वाले का बच्चे एरिया कितना था, सैंतालीस, और पूरे वाले का एरिया सत्तर था। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे। बिल्कुल forty seven is to seventy is the right answer, forty seven is to seventy is the right answer. तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे। चलो बच्चे अगला हम बात करते हैं बच्चे इस वाले क्वेश्चन के बारे में।
बच्चे ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, यह क्वेश्चन जरा ध्यान से आप लोग देखना, cgl मेंस 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है बच्चे। कब आया था? cgl मेंस 2017 में बच्चे आया हुआ क्वेश्चन था। और जो भी बच्चे मुझसे पढ़े होंगे उन सारे बच्चों को मैंने ऑफलाइन में भी ये क्वेश्चन करवा रखी है बच्चे, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये। क्या क्वेश्चन है बच्चे? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोग पहले क्वेश्चन देख लीजिए आराम से, पुनः मैं इसको छोटा करके तब डायग्राम बना के पुनः मैं बच्चे क्वेश्चनों को सॉल्व करवाऊंगा। समझ पाए बच्चे? तो अगर किसी बच्चा को दिक्कत है तो पहले फटाफट आप लोग क्वेश्चन देख लीजिए, ठीक है बच्चे। अब मैं इसे क्या कर रहा हूं, डायग्राम को छोटा कर रहा हूं बच्चे। क्या कर रहा हूं, इस डायग्राम को छोटा कर रहा हूं बच्चे। अब छोटा करके हम लोग क्वेश्चन को बच्चे सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए, एक डायग्राम है बच्चे आपका, जिसमें बच्चे इसका नाम क्या था, पी क्यू आर। ये आपका था बच्चे पी, यह आपका था क्यू, और यह बच्चे कितने का था आपका, आर था। ये आपका ए बी सी डी, यूं यूं यूं, ठीक है बच्चे। ऐसे कुछ इस प्रकार से डायग्राम बना हुआ था, जहां ये बच्चे था ए, यह आपका बी, यह आपका सी, और यह बच्चा आपका क्या है, तो यह आपका डी है। अब जरा ध्यान से बच्चे सुनो मेरी बातों को। दिए गए चित्र में बच्चे कहता है कि त्रिभुज पी क्यू के पी क्यू आर के अंदर बच्चे ये डायग्राम बना हुआ है। क्यू डी बराबर टू सेंटीमीटर दिया है। जरा ध्यान से देखो, Q D, Q D, Q D बराबर बच्चे है ये आपका दो सेंटीमीटर दिया हुआ है। चलो क्यूसी बराबर पांच सेंटीमीटर, क्यूसी बराबर क्या है बच्चे, पांच सेंटीमीटर। चलो क्यूसी बराबर मैंने लिख दिया बच्चे पांच सेंटीमीटर, और क्यूडी बराबर आपका हो गया बच्चे, तो क्यूडी बराबर आपका हो गया दो सेंटीमीटर। सी आर बराबर थ्री सेंटीमीटर, सी आर बराबर क्या हो गया बच्चे, तो सी आर बराबर हो गया three centimetre. B R, B for Bombay R, B R बराबर कितना हो गया बच्चे, फोर सेंटीमीटर। बी आर का मान है फोर सेंटीमीटर। पीवी का मान छः सेंटीमीटर, पीवी का मान बच्चे छः सेंटीमीटर, और पीए का मान पाँच सेंटीमीटर, और पीए का मान पाँच सेंटीमीटर, और एडी का मान जो है बच्चे वह तीन सेंटीमीटर दिया है। एडी का मान क्या है बच्चे, तीन सेंटीमीटर है। तो आपसे कहता है त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो त्रिभुज एबीसी का, एबीसीडी का, चतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल ज्ञात करना है आपको। तो आपको बच्चे ज्ञात करना है जो area, find the area of, Find the area of of quadrilateral A B और सी और डी। चलिए ठीक है बच्चे, इसका मान आपको ज्ञात करना है। अब सारे बच्चे, हाँ बच्चे राजकुमार मैं आपकी बात सुन रहा, सुन रहा हूँ सर, पीडीएफ अपलोड करवा दीजिएगा क्वेश्चन का। बिल्कुल बच्चे, मैं आपके इस क्वेश्चनों का पीडीएफ बच्चे मैं कोशिश करूंगा अवेलेबल करवा देने के लिए। अब सारे बच्चे बच्चे ध्यान से आप लोग सुनिएगा मेरी बातों को और समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूँ, क्या कहता हूँ बच्चे, कि मान लो ये वाला एरिया है ए, ये वाला एरिया है बच्चे बी, ये वाला एरिया है आपका सी। तो पहले तो बच्चे मुझे देखो, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, मैं आपको ये भी बताऊंगा, पुनः ये भी बताऊंगा कि हमें एग्जाम में कैसे करना है बच्चे, ठीक है। पहले आप एकदम डिटेल में देख लो। अगर बच्चे मैं एरिया ऑफ ए के अकॉर्डिंग टोटल का एरिया बच्चे अगर मैं आपसे पूछूं तो एरिया ऑफ ए कितना होगा बच्चे, तो एरिया ऑफ ए है, बी है और सी है बच्चे, तो ये हो जाएगा आपका छः पंचे तीस, और तीस के अकॉर्डिंग पूरे का एरिया और पूरा, तो बच्चे देखो पाँच तीन आठ और दो दस, पाँच और तीन आठ और दो दस और छः और चार दस, दस में दस से मल्टीप्लाई कर दोगे तो सौ आ जाएगा बच्चे। कितना आ जाएगा बच्चे, सौ आ जाएगा। अगर मैं बच्चे एरिया ऑफ बी के बारे में आप लोगों से डिस्कस करूं, किसके बारे में बच्चे, एरिया ऑफ बी के बारे में, तो बच्चे एरिया ऑफ बी कितना होगा, तो पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, टोटल कितना होगा बच्चे, तो पाँच और तीन आठ और तीन दो पाँच और दो दस, यानी कि दस बच्चे दस और आठ में गुना कर दोगे आप लोग, क्या आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। ठीक है बच्चे। पुनः बच्चे अगर मैं आपसे कहूं एरिया ऑफ सी के बारे में, तो एरिया ऑफ सी कितना है, तो एरिया ऑफ सी होगा बच्चे चार तिया बारह, चार तिया बारह, चार तिया बारह, और इसके अकॉर्डिंग बच्चे पूरे का एरिया तो छः और चार दस, छः और चार दस और पाँच और तीन आठ, तो बच्चे ये भी कितना आ गया, पुनः अस्सी आ जाएगा। यस नो बच्चे। अब आप जरा ध्यान से बच्चे सुनना मेरी बातों को। बच्चे यहाँ एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी रिजल्ट हो जाएगा तीन बटा दस। यहाँ इससे बच्चे ये कैंसिल हो जाएगा, यानी वन बाई कितना आ जाएगा, एट। यहाँ बच्चे अगर मैं आपसे करता हूँ आठ पंजे चालीस, बच्चे एक काम कर लेते हैं, यहाँ मैं इसको दो से डिवाइड कर देता हूँ, तो छः और ये कितना हो जाएगा बच्चे चालीस, यानी कि सिक्स अपॉन क्या आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा। अब देखो बच्चे, हमें सबका एरिया, नीचे वाले सबका एरिया जो है बच्चे वह क्या होना चाहिए, तो बच्चे वह सेम होना चाहिए। नीचे वाला सबका एरिया क्या होना चाहिए बच्चे, सेम होना चाहिए। तो बच्चे आप मुझे ये बताओ, अगर मैं यहाँ चार से गुना करता हूँ तो यहाँ भी चार से, अगर बच्चे मैं यहाँ पाँच से गुना करता हूँ तो यहाँ भी पाँच से, अगर बच्चे ये तो चालीस ऑलरेडी है ही, तो दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है बच्चे। मतलब एरिया ऑफ ए आ गया चार तिया बारह, एरिया ऑफ बच्चे क्या हो गया, एरिया ऑफ बी आ गया आपका बच्चे 5, एरिया ऑफ बच्चे आपका सी जो आ गया वह आ गया 6, और टोटल एरिया जो है बच्चे वह टोटल एरिया कितनी है, टोटल एरिया बच्चे है आपका 40। अगर टोटल एरिया 40 है तो 12 और 6 18, 12 और 6 18, 18 और 5 23, 18 और 5 23, तो बचला मतलब बच्चे ये होगा कि इसका एरिया कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा। इसका एरिया कितना होगा बच्चे, तो इसका एरिया 17 आ जाएगा। पहले फटाफट मुझे बताओ बच्चे, क्या यहां तक सबको बात क्लियर है? एवरीबॉडी जितने भी बच्चे हैं जल्दी से आप लोग मुझे बताइए, क्या यहां तक सबको बात क्लियर है? किसी बच्चों को डाउट? फटाफट कमेंट करके बताइए बच्चे। 17 कैसे आया? अरे बच्चा देखो, टोटल एरिया आपके पास कितनी थी? टोटल बच्चे आपके पास एरिया दिया गया था 40। अगर टोटल एरिया 40 है तो 5 5 6 5 11, 11 और 12 23, तो 40 में से 23 घटा दिया, 40 में से 23 घटा दिया तो आ गया 17। हाँ बिल्कुल सारे बच्चों को क्लियर है। ओके बच्चे, मामला क्लियर है सर जी। अच्छा, without cancel zero then a new आ रहा है। बच्चा आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं धीरज जी, अगर आप जीरो से नहीं काटेंगे तभी उतना तो नहीं आएगा भाई, ठीक है, क्योंकि नीचे वाला हर का एरिया सेम होना चाहिए। कहीं ना कहीं बच्चे धीरज जी आप गलती कर दिए होंगे। अब आप लोग ध्यान से बच्चे सुनो मेरी बात को और समझने की कोशिश करना। देखो हमें चाहिए था बच्चे इसी का एरिया निकालना था, हमें इसी का एरिया निकालना था बच्चे। तो देखो अगर इसका मुझे एरिया निकालना था तो जो भी ऑप्शन में 17 लगा होगा, अगर आप चाहते हैं कि मुझे इस वाले का एरिया चाहिए तो जो भी ऑप्शन में 17 लगा होगा, जिस भी ऑप्शन में 17 लगा होगा वही बच्चे उस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। जिस भी क्वेश्चन में 17 लगा होगा वही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो बच्चे 17 मात्र एक ही क्वेश्चन में आपको दिख रहा होगा, एक ही ऑप्शन में। खैर वो जो भी है मैं आपको बाद में देख लेता हूं। अब भाई बच्चे यहां तक उम्मीद है आप सारे बच्चों को ये बातें क्लियर हो गई है। पुनः बच्चे हम लोग अब आगे बढ़ते हैं, जरा ध्यान से देखना बच्चे। चलो बच्चे अब बच्चे अगर मैं आपसे कहता हूं, अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं कि देखो जरा ध्यान से बच्चे, इसकी एरिया है यहाँ पे कितने हैं बच्चे, इसकी एरिया हो गई, साइड हो गई दस, इसकी साइड भी कितनी हो गई बच्चे दस, और ये टोटल साइड बच्चे कितनी है आठ। तो अगर ये टोटल साइड आठ है तो क्या ये स्केलन ट्रायंगल है कि नहीं है? क्या यह विषमबाहु त्रिभुज है बच्चे? अगर विषमबाहु त्रिभुज है, अगर स्केलन ट्रायंगल है, तो बच्चे एस यानी कि सेमी पेरीमीटर क्या होगा पहले, क्योंकि विषमबाहु त्रिभुज हमें का जो एरिया निकालते हैं वह एक हीरोज फार्मूला पे बच्चे इसका एरिया निकलता है। हीरोज फार्मूला समझते हो ना, वही हीरोइन वाला फार्मूला है ना। तो देखो बच्चे यह हो जाएगा आपका दस प्लस दस प्लस आठ डिवाइड बाई टू, तो दस दस बीस आठ अट्ठाईस, यानी कितना हो जाएगा बच्चे चौदह आ जाएगा। तो बच्चे आपको एरिया अगर निकालना होगा तो हम करेंगे under root of S, S की जगह बच्चे चौदह, एस माइनस ए, चौदह में से दस गया तो चार, एस माइनस बी पुनः चार, एस माइनस सी तो आठ छः चौदह। तो बच्चे जो आपका ये हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, बच्चे जरा ध्यान से देखना, इसको मैं दो गुना तीन लिख सकता हूँ और बच्चे इसे दो गुना सात लिख सकता हूँ। तो दो चार है बच्चे, तो एक चार आपका बाहर आ गया, पुनः दो दो है तो एक दो बाहर आ गया, तो बचा क्या अंडर रूट ऑफ सात तिरी इक्कीस। ये हो गया बच्चे आठ रूट इक्कीस जो हो गया पूरे ट्रायंगल का एरिया हो गया। तो हमारे अकॉर्डिंग बच्चे पूरे ट्रायंगल का एरिया चालीस था, तो चालीस का बच्चे मान था आपके पास आठ रूट इक्कीस। तो बच्चे अगर एक का मान आपसे पूछ ले, यानी आठ से भाग दे दो, आठ पंचे चालीस, एक का मान आ जाएगा बच्चे कितना, तो रूट अंडर इक्कीस बटा पाँच। तो बच्चे अगर आपसे पूछा जाता सत्रह का, क्योंकि हमें बीच वाले एरिया का मान ज्ञात करना था बच्चे, और बीच वाला एरिया सत्रह है, तो बच्चे सत्रह का जो मान हो जाएगा वह हो जाएगा बच्चे सत्रह गुना अंडर रूट ऑफ इक्कीस बटा पाँच, और यही बच्चे क्वेश्चन का आंसर होगा, और यही बच्चे क्वेश्चन का आंसर होगा। तो देखो आप अगर चाहते, आप अगर चाहते, आप अगर चाहते तो बच्चे इतना कैलकुलेशन से आप बच सकते थे, क्योंकि आपको पता है कि ये वाला एरिया अगर सत्रह है, ये वाला एरिया अगर सत्रह है, तो बच्चे कोई ना कोई ऑप्शन में सत्रह से मल्टीप्लाई पक्का होगा। और जब भी सत्रह से मल्टीप्लाई होगा बच्चे, तो जो भी इसका, धीरज जी सर इस तरह से मेथड से ही रेशियो में ही एरिया आता है, एग्जैक्ट नहीं, प्लीज लीड दिस डाउट। धीरज जी मैं समझ नहीं पाया बच्चे आप क्या कहना चाहते हो। सर जी इतना नहीं करेंगे, स्टूडेंट हैं। हाँ सर हम इतना नहीं करेंगे, हम आपके स्टूडेंट हैं। हाँ अभिराज पटेल जी, अगर आपको ये सॉल्यूशन नहीं करना हो, ये कैलकुलेशन नहीं करना हो, तो सिर्फ आप देख लेना जो, जिसका मुझे एरिया चाहिए। मान लो बच्चे मुझे इसका एरिया चाहिए, इसका एरिया मुझे चाहिए, तो इसके ऑप्शन में कितने हैं बच्चे, सत्रह। तो जो भी ऑप्शन सत्रह होगा, जिस भी ऑप्शन में सत्रह होगा वही क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, और नहीं तो फिर आप कैलकुलेट कीजिए, दूसरा कोई आपके पास बच्चे दूसरा कोई सॉल्यूशन ही नहीं है इसका। ठीक है बच्चे, तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे। इसलिए ये वाला कैलकुलेशन से थोड़ा बच जाइएगा बच्चे, और इस वाले कैलकुलेशन से बच के सीधा आप सत्रह देखेंगे तो जो भी ऑप्शन सत्रह मैच करके दे रहा होगा वही आंसर आ जाएगा। हाँ बच्चे ऑप्शन रहेगा तो और जल्दी हो जाएगा। बिल्कुल बच्चे सत्यम जी, अगर ऑप्शन रहेगा तो बहुत जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। सर कैंसिल ऑफ जीरो नहीं करने पे तो आंसर तीन सौ चालीस आ रहा है बच्चा। अच्छा चलो कोई नहीं। देखो धीरज जी का कहना यह है कि अगर मैं कैंसिल नहीं करता हूं तो धीरज जी कह रहे हैं क्या हो जाएगा, तीन सौ चालीस हो जाएगा। बच्चे धीरज जी आप बहुत गड़बड़ कर रहे हैं, मैं साफ साफ आपको बता दूं बच्चे, आप मुझसे सिर्फ कैलकुलेशन करवाना चाहते हैं और कुछ नहीं बच्चे। आइए मैं आपको बता देता हूं बच्चे, पहला था दस बटा सौ, दूसरा था बच्चे कितना था, आ, दूसरा था दस बटा अस्सी था ना, हम्म, अस्सी था, और तीसरा बच्चे था आपका बारह बटा अस्सी। लो भाई हमने नहीं कुछ किया, हमने कुछ नहीं किया। आपका कहना है कि सर जी हम जीरो से जीरो नहीं काटेंगे, तो आप कह रहे हो कि कुछ और होगा। सर ऐसे तरह से मेथड से रेशियो में ही एरिया आता है, एग्जैक्ट नहीं, प्लीज सी, प्लीज क्लियर कीजिए डाउट। हाँ बच्चे लक्ष्मी क्वेश्चन चैंपियन में राउंड में रहता तो, तो सेकंड में ही आंसर। हाँ बिल्कुल लक्ष्मीकांत जी, अगर चैंपियन राउंड में ये क्वेश्चन होता तो दो सेकंड में ही सारे बच्चों का आंसर आ जाता। बिल्कुल आपका कहना जायज है। भाई आप मुझे समझाओ एक बार कि जब मैं ये एरिया, बच्चे ये बातें मैंने कल आपको बताई थी कि बच्चे हम लोग क्या करते हैं किसी चीज का एरिया निकालने के लिए half A B sine theta करते थे, याद है ना बच्चे? तो इसके बच्चे अगर हम ये करेंगे तो ये रेशियो में ही तो आएगा, समझ पाए बच्चे? बिल्कुल वो रेशियो में ही बात होगी बच्चे। अच्छा तीस बटा सौ था, चलो मैं इसको तीस बटा सौ कर लेता हूं, ठीक है। अब जरा ध्यान से देख भाई, धीरज जी हमको तो समझ में नहीं आ रहा है कि तू पढ़ना चाहता नहीं है या दिन काट रहा है। भाई तेरे को ये पता है कि ये आपको सबका सब दिया हुआ है, आठ पंचे चालीस हो सकता है। कितना हो सकता है बच्चे? आठ पंचे चालीस हो सकता है। तो यहाँ भी क्या कर लो बच्चे, तो यहाँ भी आप चार से गुना कर लो और यहाँ भी चार से गुना कर लो, यहाँ आप क्या करो पाँच से गुना कर लो और यहाँ भी पाँच से गुना कर लो, यहाँ भी पाँच से गुना कर लो, यहाँ भी पाँच। तो कहाँ एरिया में चेंजेस आ गया बच्चे? तभी आप देखो, अगर आपको देखना ही है सर बिना कट किए 170 भी आ जाता है। हाँ बिल्कुल रश्मि जी, बिल्कुल आपका कहना जायज है। देखिए टोटल बच्चे अगर एरिया आपका 400 आ गया तो ये चार तिया बारह, एक सौ बीस होगा, ये आपका हो जाएगा 50 और ये हो गया बारह पंचे साठ। तो बच्चे ये 50 है 60 है, देखो जरा ध्यान से, और ये आपका 120 है, तो कितना हो जाएगा बच्चे? तो आपका आ जाएगा बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह और पाँच तेईस, तो बचेगा कितना एरिया? 170 बच जाएगा। तो क्यों दिमाग की दही करने पे लगे हो, क्यों फालतू का कैलकुलेशन करवा रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है मुझे। अगर आप कैलकुलेशन भी ढंग से नहीं करेंगे बच्चे, हाँ सोनी कुमारी जी बिल्कुल आपका भी कहना जायज है, रश्मि जी का भी कहना जायज है, <clears throat> आप कैसे भी कर लो, फिर लास्ट में आप जीरो से जीरो काट दो, एरिया आ गया चालीस अनुपात सत्रह। आप इसको समझा करें बच्चे, रेशियो में बच्चे कोई भी संख्या से गुना या भाग कर दो, उसके रिजल्ट पे कभी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ये बात आप लोग क्यों नहीं समझते? चलिए अगला बढ़ते हैं बच्चे। तो अगला क्वेश्चन जो है ये वाला क्वेश्चन देखिए बच्चे, इसमें जो था आपका, इसमें बच्चे जो था आपके पास क्या था, इसमें जो बच्चे था देखो इसमें ऑप्शन, सॉरी ये वाला नहीं था ना बच्चे, अच्छा हम्म ओके। अब अगला क्वेश्चन जरा ध्यान से देखना बच्चे। चलिए फटाफट पहले आप लोग क्वेश्चन देख लीजिए कि दी गई आकृति में 8 सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग दिया हुआ है। बिल्कुल बच्चे पी क्यू ओ 60 डिग्री है। ओके, पी क्यू ओ जो है आपका 60 डिग्री है, तो त्रिभुज पी क्यू ओ का क्षेत्रफल ज्ञात करें। यदि P Q O, P Q O जो अगर 60 डिग्री दिया है तो त्रिभुज पी ओ क्यू का क्षेत्रफल क्या होगा। चलो <clears throat> आ जाओ। उम्मीद है बच्चे आप सारे बच्चे इस क्वेश्चन का, नहीं धीरज जी क्या 170 एग्जैक्ट एरिया है? नहीं धीरज जी, मैं कितनी बार आपसे कह रहा हूं वह एरिया रेशियो में है, क्योंकि भाई कल का क्लास आप एक बार देखो तब आपको समझ में आएगा बच्चे कि वह रेशियो में बात आता है। तो रेशियो से हमने क्या किया, एग्जैक्ट एरिया पे काम किया है।
समझे बच्चे कि हमारे अकॉर्डिंग रेशियो में एरिया इतना था, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग रेशियो में एरिया इतना ना होके क्वेश्चन में दिया है इतना। भाई आपने पढ़ा होगा ना, आपको कितनी बार सर आपको पढ़ाए होंगे कि भाई मान लो हमारे अकॉर्डिंग एरिया 10 आ गया, या हमारे अकॉर्डिंग मान लो दिया रहता है आपके पास कि किसी चीज का रेशियो है दो अनुपात तीन, मान लो ए की आय 2 है और बी की आय आपके पास 3 है, तो टोटल कितना हो गया 5। क्वेश्चन में देता है कि टोटल भाई 5 नहीं है 5000 है, तो आप इसी तरीके से तो करते थे ना, तो सेम बात तो बच्चे उसमें भी है। भाई वहां पे लिखा था कितना, तो 17 अनुपात था आपके पास 40, यानी अगर ये वाला 17 है, ये वाला 17 है, तो टोटल 40 था। भाई क्वेश्चन में कहता था कि टोटल 40 नहीं है, टोटल दिया था, सॉरी हाँ 40 ही था समथिंग, जो भी था मेरे को याद नहीं है। टोटल आपका दिया हुआ था कितना, सॉरी 144 दिया हुआ है, या फिर हमने एरिया निकाला था तो हमारे पास एरिया आया था शायद 17 उतरा कुछ था समथिंग, जो भी था उसके अकॉर्डिंग हमने रिलेशन बना दी थी। बस बात खत्म हो गई बच्चे। तो भाई तुम्हारे पास जो दिया रहेगा तुम उसी से काम करोगे ना यार। क्या धीरज जी अब भी डाउट है? अच्छा यही मैं कंफर्म कर रहा था, thanks sir. चलो बहुत बढ़िया बच्चे, दिमाग की तो तूने कर दी दही। अरे यार ये हो क्या रहा है यार। चलो चलो बच्चे, सबसे पहले तो मैंने आपको क्वेश्चन क्लियर कर दिया, अब हम लोग आगे बढ़ रहे होंगे, ठीक है बच्चे। हाँ यार मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि तू यार अभी तक हमें कितने क्वेश्चन किए, मात्र 2 या 3 क्वेश्चन किए, उसी में पूरा का पूरा समय बर्बाद कर दिया तुम लोगों ने यार। बहुत समय लगता है online में पढ़ाने में यार। ठीक है बच्चे, चलिए कोई नहीं बच्चे, आगे बढ़ते हैं, जरा ध्यान से आप लोग सुनेंगे मेरी बातों को। अब बच्चे कहते हैं दी गई आकृति में 8 सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग है। बच्चे एक स्क्वायर बनाया गया है, एक वर्ग आपको दिया गया है बच्चे, क्या दिया है जरा ध्यान से देखो, एक वर्ग है आपके पास, ठीक है। ये आपका है P, क्यू आर और बच्चे S. P Q R S आपका एक वर्ग दिया है, जहां बच्चे ये जो आपका है वह एक डायगोनल है। क्या है? डायगोनल। और यहां से कहीं भी एक आपका दिया हुआ है ओ, कहीं भी है बच्चे, ये नहीं कि उसका मिड पॉइंट है। अच्छा पी क्यू ओ, ये बच्चा बच्चे पी क्यू ओ ये वाला एंगल आपको दिया हुआ है 60 डिग्री का। ये एंगल कितना दिया है बच्चे? 60 डिग्री का दिया हुआ है। <clears throat> तो त्रिभुज पी ओ क्यू का क्षेत्रफल, P O Q, P O Q का क्षेत्रफल आपको मतलब इस वाले का बच्चे हमें पूरा एरिया ज्ञात करके बताना है कि इस वाले का एरिया कितना होगा, यानी area of, area of P O Q बराबर क्या होगा। ठीक है बच्चे, चलिए बस इसके अलावा कुछ नहीं था, बाकी हम लोग अब एकदम साइड में देखते हैं रख के इसको। अब बच्चे जरा ध्यान से आप लोग सुनना मेरी बातों को कि बच्चे अगर बताओ इसकी साइड अगर 8 सेंटीमीटर है तो ये भी 8, ये भी 8, ये भी 8 बच्चे और ये भी 8। बोलो हाँ या ना बच्चे? बिल्कुल। अगर स्क्वायर है तो स्क्वायर का प्रत्येक एंगल कितने डिग्री का होगा? तो स्क्वायर का बच्चे प्रत्येक एंगल जो होगा वह आपका आ जाएगा 90 डिग्री का। कितने का होगा बच्चे? 90 का हो जाएगा। चलो अच्छी बात है बच्चे। अब जरा ध्यान से आप लोग सुनो बच्चे मेरी बातों को। <clears throat> अगर मैं आपसे कहता हूं बच्चे कि ये 60 है तो बच्चे ये वाला कितना होगा? तो ये वाला आपका हो जाएगा 30। अच्छा एक से जरा ध्यान से बच्चे देखना आप लोग और सुनना मेरी बातों को और समझने की कोशिश करना। बच्चे अगर इसकी साइड 8 8 8 8 8 है तो पूरे वर्ग का जो क्षेत्रफल होगा, पूरा स्क्वायर का जो क्षेत्रफल होगा, जो आपके वर्ग का क्षेत्रफल होगा वह कितना होगा? एरिया ऑफ स्क्वायर। तो भाई एरिया ऑफ स्क्वायर कितना आ जाएगा? 64 आ जाएगा, क्योंकि भाई स्क्वायर का जो एरिया होता है वह होता है बच्चे ए स्क्वायर। स्क्वायर का एरिया क्या होता है बच्चे? ए स्क्वायर। ठीक है बच्चे, अब अगर मैं आपसे कहता हूं <clears throat> क्या कहता हूं बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं कि बच्चे ये वाला इसका डायगोनल है, क्या है बच्चे? ये वाला इसका, ये वाला इसका जो है डायगोनल है, अर्थात बच्चे विकर्ण है। तो अगर ये विकर्ण है और टोटल एरिया 64 है तो मतलब बच्चे ये वाला एरिया भी 32 होगा और ऊपर वाला पूरा एरिया कितना हो जाएगा बच्चे? ऊपर वाला पूरा एरिया भी आपका 32 हो जाएगा। भाई नीचे वाला भी एरिया 32 और ऊपर वाला भी एरिया 32, तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा बच्चे? टोटल एरिया आपका आ जाएगा 64 अर्थात 64।
ठीक है भाई, अब जरा ध्यान से देखो बच्चे, मुझे चाहिए इस पूरे वाले का एरिया। अगर मुझे इस पूरे का एरिया निकल जाए तो हम बहुत आसानी से बच्चे हम इसका एरिया निकाल सकते हैं, क्योंकि देखो बच्चे हमें तो चाहिए सिर्फ इसका एरिया, हमें तो चाहिए बच्चे सिर्फ इसका एरिया, हमें बाकी से तो मतलब है ना बच्चे। तो जरा ध्यान से देखो, अगर मुझे इसका एरिया कब निकाल पाएंगे बच्चे, ये आपका आठ है, अगर मुझे इस ला-, वाले लाइन की वैल्यू पता हो जाए, देखो अगर बच्चे मुझे सिर्फ इस वाले लाइन की वैल्यू मान का मान पता हो जाए, अगर बच्चे मुझे इस वाले लाइन की वैल्यू का मान पता हो जाए तो हम आसानी से इसका एरिया निकाल सकते हो, क्योंकि बच्चे आपको पता है दो साइड अगर पता हो गया, इसके साथ लगा हुआ एंगल पता हो जाएगा, तो इसका एरिया क्या होगा, half A B sine theta. यही चीज मैंने आपको सिखाया है बच्चे। तो बच्चे इसका मतलब ये है कि हमें इसकी वैल्यू चाहिए। मान लो बच्चे हमने मान लिया कि इसका मान है x, तो अब जरा आ जाओ ध्यान से और फटाफट समझने की बचवा कोशिश करो। क्या करो बच्चे, कोशिश करो समझने की। देखो बच्चे जरा ध्यान से, अगर मैं इस वाले का पी क्यू ओ, त्रिभुज पी क्यू ओ, त्रिभुज पी क्यू ओ, त्रिभुज पी क्यू ए, अगर मैं त्रिभुज पी क्यू ओ का एरिया पूछूं तो आप बताओगे कि सर हाफ आठ गुना एक्स गुना साइन साठ डिग्री। क्या होगा बच्चे, हाफ गुना एक्स गुना आठ गुना साइन साठ डिग्री, और साइन साठ डिग्री का मान क्या होता है, रूट तीन बटा दो। डायरेक्ट लिख देता हूं बच्चे, प्लस। अब अगर बच्चे मैं आपसे कहूं Q O R, Q O R, Q O R, Q O R, अगर मुझे इसका एरिया चाहिए बच्चे, अगर मुझे इसका एरिया चाहिए तो हाफ इंटू बच्चे आपका x गुना आठ, x गुना आठ और साइन तीस डिग्री का मान क्या होता है बच्चे, एक बटा दो होता है। और ये सब बराबर किसके होंगे, तो इसके पूरे एरिया का बराबर हो जाएगा बच्चे। इसके पूरा एरिया कितना है, तो बच्चे इसका पूरा एरिया है आपका दिया हुआ बत्तीस। तो यह एरिया किसके बराबर होगा बच्चे, तो यह एरिया आपको बत्तीस के बराबर हो जाएगा। बस इतनी सी तो बात थी बच्चे, यस या नो। बस अब आपको कुछ नहीं करना है, जरा ध्यान से देखो बच्चे। हालांकि मैं एक और जुगाड़ चाहूं तो बच्चे आपको बता सकता हूं। बच्चे मुझे लग रहा है कि इतना करने की तो जरूरत ही ना है हो, अगर आप चाहो तो बहुत आसानी से आंसर दे सकते हो बच्चे। क्या जुगाड़ बता दिया जाए, जल्दी से बताओ बच्चे, या फिर इसी तरीके से सॉल्यूशन करवाया जाए। पहले ये तरीका देख लो, फिर मैं आपको जुगाड़ भी बता देता हूं एक सेकंड में। अगर बच्चे मैं आपसे कहूं, देखो बच्चे जरा ध्यान से, यार इतना करने की हमको जरूरत क्या है बच्चे, आप इतना फालतू में हम लोग बाहियात काम कर रहे हैं बच्चे। देखो जरा ध्यान से, अगर मैं आपसे कहूं बचवा बच्चे एक चीज जरा ध्यान से आप सुनना मेरी बातों को, क्या करना बच्चे, एक चीज ध्यान से सुनना मेरी बातों को बच्चे। बच्चे ये पूरा एरिया बत्तीस है, ये पूरा एरिया क्या है बच्चे, बत्तीस है। तो अगर मुझे इस दोनों ट्रायंगल का, इस वाले ट्रायंगल का, अगर बच्चे मैं आपसे कहूं इस वाले ट्रायंगल का और इस वाले ट्रायंगल का एरिया का रेशियो पता हो जाए तो फट से हम बत्तीस में तोड़ देंगे। बोलो हाँ या ना बच्चे? अगर इसके एरिया और इसके एरिया का रेशियो पता हो जाए तो बत्तीस में तोड़ देंगे, खट से आंसर आ जाएगा। तो बच्चे इसका एरिया क्या हो जाएगा, तो इसका एरिया होगा हाफ आठ गुना एक्स गुना साइन साठ डिग्री का मान रूट तीन बटा दो। रेशियो इस वाले का एरिया होगा आठ गुना एक्स गुना और बच्चे साइन तीस डिग्री का मान एक बटा दो। देखो बच्चे हाफ से हाफ कट गया, आठ एक्स से आठ एक्स कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, यानी क्या हो जाएगा root three is to one के रेशियो में आएगा। यानी अगर उस उधर वाले का एरिया रूट तीन होगा तो इसका एरिया एक होगा, टोटल मिलाकर कितना हो गया रूट थ्री प्लस वन। मतलब क्या है कि रूट थ्री प्लस वन का मान कितना है बच्चे, बत्तीस है। तो एक का मान क्या हो जाएगा, तो बत्तीस upon root three plus one. और आपको चाहिए किसका बच्चे मान, तो आपको चाहिए रूट तीन का मान, क्योंकि इसने इसका मान पूछा है। तो रूट तीन का मान क्या आ जाएगा बच्चे, बत्तीस upon root three plus one is to under root of three. अब देखो बच्चे इससे हम क्या करते हैं, रेशनलाइज कर देंगे, क्योंकि बच्चे आपके पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि इस तरीके से आंसर नहीं दिया हुआ है। तो हम बच्चे करते क्या है, यहाँ पे रूट तीन माइनस वन से ऊपर गुना और रूट तीन माइनस वन से नीचे गुना। तो बच्चे ऊपर आपका आ जाएगा, <clears throat> ऊपर क्या आ जाएगा बच्चे, अब मैं इस डायग्राम को हटा देता हूं बच्चे, क्या करता हूं, इस डायग्राम को बच्चे हम लोग हटा देते हैं अब। तो देखो जरा ध्यान से बच्चे, ये आपका आ जाएगा बत्तीस गुना बत्तीस गुना बच्चे कितना है, root three minus one into under root of three. और बच्चे नीचे कितना होगा, तो नीचे आ जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी कितना बचेगा बच्चे, चार। चार से भाग दे दोगे चार अट्ठे बत्तीस, यानी कि आठ ये आ जाएगा, और रूट तीन से गुना करोगे तो तीन माइनस अंडर रूट ऑफ तीन आ जाएगा। आठ into three minus under root of three. जिन भी बच्चा का eight into root eight into बच्चे सिक्सटीन कैसे आएगा रे भाई, आठ चौक बत्तीस होता है, सॉरी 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 बच्चे, A plus B A minus B, बच्चे ये दो ही होगा, ये दो हो जाएगा बच्चे तो सही है, ये सोलह होगा बच्चे, ये क्या हो जाएगा आपका सोलह आ जाएगा।
हाँ बच्चे सोलह आ जाएगा। ठीक है बच्चे, तो ये आपका हो गया sixteen is to three minus under root of three, sixteen is to three minus under root of three, और यही बच्चे क्वेश्चन का आंसर होगा। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अच्छी तरीके से अब समझ गए होंगे। चलो बच्चे अब आगे बढ़ते हैं पुनः। ओके ओके, चलो सबसे पहले आओ पुनः कंसेप्ट पे। ठीक है, तो बच्चे एक चीज तो आप लोगों ने समझ गया होंगे, समझ गए होंगे अच्छे तरीके से बच्चे कि मेरा कहने का जो बच्चे मकसद था, जो मेरा कहने का पर्पस था कि अगर बच्चे मैंने अभी तक बस एक ही कंसेप्ट पे सारे क्वेश्चन करवाए थे कि अगर बच्चे किसी भी ट्रायंगल की अगर ये साइड ए है और ये साइड बी है और इसके साथ लगा हुआ एंगल अगर थीटा है तो इसका एरिया क्या होगा, half A B sine theta. बस हमने इतनी सी बात आपको सिखाई थी। ठीक है बच्चे, इसके अलावा मैंने आपको अभी तक कोई बातें नहीं बताई और इस पे ही बच्चे मैंने सारे के सारे क्वेश्चन आपसे करवाए हैं। चलिए बच्चे अब हम लोग पुनः आगे बढ़ते हैं। ठीक है बच्चे, अब बच्चे आता है आपका अगला concept, same base same vertex, same base और सेम वर्टेक्स। ठीक है बच्चे, अब आप जरा ध्यान से बच्चे साइन रूल, ओके नहीं बचवा अभी राज पटेल जी, साइन रूल इसके बाद करवाऊंगा मैं। ठीक है, पहले सेम बेस सेम वर्टेक्स पढ़ लो, फिर साइन रूल, और उसके बाद बच्चे मैं आपको कोसाइन रूल करवाऊंगा, घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बच्चे एक चीज जरा ध्यान से आप लोग सुनना मेरी बातों को और समझने की कोशिश करना। हाँ भाई, साइन रूल कोसाइन रूल सब पढ़ाऊंगा यार, डट तो जा। एक तो पहले ऑफलाइन में पढ़ के बैठ चुका है, अब यहां से तू मस्ती काट रहा है, है ना। बच्चे सारे बच्चों को पढ़ने दो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप, आप आपके पढ़ने से ही काम चल जाएगा। देखो बच्चे, सेम बेस सेम वर्टेक्स का मतलब क्या होता है कि मान लो अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं कि ये आपका एक ट्रायंगल है, ठीक है बच्चे, ये किसी कोई भी एक ट्रायंगल है, तो बच्चे त्रिभुज का एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल जो होता है हाफ बेस इनटू हाइट। क्या होता है बच्चे, हाफ बेस इनटू हाइट। ठीक है, अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं, जरा ध्यान से आप लोग सुनना मेरी बातों को, एवरीबॉडी, सब सारे के सारे बच्चे समझने की कोशिश करना। अगर बच्चे मान लो यहां से एक एल्टीट्यूड, या फिर बच्चे मैं आपसे कहूं यहां से बच्चे एक एल्टीट्यूड खींचा गया है, ऊंचाई, यह आपका एल्टीट्यूड है बच्चे, यानी कि ऊंचाई है, और ये इसका वर्टेक्स है, और ये बच्चे इसका क्या हो गया, बेस हो गया बच्चे। यह किसका है, इसका बच्चे ये क्या है, आधार है। ठीक है बच्चे। हाँ रंजीत र-, राणा जी कह रहे हैं कि हमने नहीं पढ़ा है सर। कोई नहीं बच्चे, आप नहीं पढ़े हैं तो घबराइए मत, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि क्या होता है साइन रूल, क्या होता है कोसाइन रूल। उन लोगों को उड़ने दीजिए, मैं आपको एकदम बेसिक से लेकर ही चलूंगा बच्चे। गुरुजी एक बार प्यार से बचवा कहिए ना, बड़ा अच्छा लगता है। सत्यम जी कह रहे हैं अच्छा बचवा, चलो हो, कोनो दिक्कत नहीं है। देखा कहीं ध्यान से देखिए, आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है बच्चे, चाहे आप पहले मुझसे पढ़े हो या नहीं पढ़े हो, मैं आपको बच्चे एकदम बेसिक से लेकर ही चलूंगा। देखो बच्चे, यह बेस है और इसकी हाइट ये आपका हो गया। अब मान लो बच्चे यहाँ से मान लो एक ट्रायंगल ये बना दिया, एक ट्रायंगल ये बना दिया, तो ध्यान से देखो बच्चे, इसमें तीन ट्रायंगल है। कौन कौन से ट्रायंगल है बच्चे? एक ट्रायंगल बच्चे आपके पास ये दिख रहा होगा, देखो ध्यान से बच्चे, एक ट्रायंगल आपको बच्चे ये दिख रहा होगा, एक त्रिभुज हो गया। दूसरा त्रिभुज बच्चे आपको ये दिख रहा होगा और तीसरा त्रिभुज बच्चे आपको ये दिख रहा होगा। तो बच्चे अगर मैं आपसे कहूं कोई सा भी त्रिभुज देख लो, मान लो मैंने ये वाला त्रिभुज पकड़ ली, तो बच्चे इसकी हाइट कहाँ होगी? तो बच्चे जब इसकी हाइट की हम बात करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा और इसको आगे बढ़ाया जाएगा, तब जाकर बच्चे ये 90 पे एंगल बनाएगा। मतलब इसमें जितने भी त्रिभुज है सबकी हाइट क्या है, सबकी हाइट बच्चे ये है। इसमें जितने भी त्रिभुज है बच्चे सबकी हाइट क्या है, तो सबकी हाइट बच्चे ये है। समझ पाए मेरी बातों को? हाँ अभिषेक जी आप भी घबराइए मत, पहली बार पढ़ रहे हैं तो क्या हुआ, मैं हूं ना। अरे इन लोगों को जितना जो भी कुछ बोलना है बोलने दे, मैं पढ़ा रहा हूं बच्चे, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप पहली बार पढ़ रहे हो या दसवीं बार पढ़ रहे हो, बस मुझ पर विश्वास रखो, ठीक है बच्चे। मैं एकदम पेशेंस के साथ आपको पढ़ाऊंगा। अब बच्चे जरा ध्यान से सुनना मेरी बातों को एवरीबॉडी। अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं कि इन सब की हाइट क्या है बच्चे, सेम है, तो देखो बच्चे अगर किसी भी ट्रायंगल का जो एरिया होता है, किसी भी त्रिभुज का बच्चे जो एरिया होगा वह डिपेंड किस पे करेगा, उसके बेस पे, उसके बच्चे बेस पे और उसके हाइट पे, उसके बेस पे और उसके हाइट, क्योंकि हाफ जो है बच्चे वह एक कांस्टेंट वैल्यू है। तो जो किसी भी ट्रायंगल का जो एरिया क्या होगा उसके बेस और हाइट पे डिपेंड करेगा। अब अगर बच्चे मैं कहूं आपको हाइट को क्या कर दो, कांस्टेंट कर लो, हाइट को या तो बच्चे आप सेम कर लो या हाइट को बच्चे क्या कर लो, कांस्टेंट कर लो।
हाइट को क्या करो बच्चे, हाइट को या तो बच्चे सेम कर लो या हाइट को आप कांस्टेंट कर दो। अगर हाइट को सेम या कांस्टेंट करोगे तो बच्चे एरिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, बेस। मतलब जो एरिया का रेशियो होगा, जो क्षेत्रफल का रेशियो होगा, वही उसके आधार का रेशियो होगा, या फिर जो उसके आधार का रेशियो होगा वही उसके, बच्चे मैंने क्या आपसे कहा कि जो उसके आधार का रेशियो होगा वही बच्चे उसके एरिया का रेशियो होगा। जो उसके आधार का, देखो बच्चे अगर क्वेश्चन में आधार और वर्टेक्स, शीर्ष और बेस अगर सेम है, अगर बच्चे शीर्ष और बेस बच्चे अगर सेम है, शीर्ष, अगर बच्चे मैं आपसे कहूं कि बेस, अगर बच्चे मैं आपसे कहूं, क्या कहूं बच्चे कि बेस, बेस बच्चे और वर्टेक्स, बेस और वर्टेक्स अगर सेम है तब उस कंडीशन में क्या होगा, जो उसके बेस का रेशियो होगा वही उसके एरिया का रेशियो होगा। उम्मीद है बच्चे आप लोग इतनी सी बात समझ में आ गई होगी। अब इसका बच्चे कहने का मतलब क्या था, इसका क्या पर्पस था, ये सब सारी बातें हम आगे बच्चे आप लोगों को अब डिस्कस करवा रहे हैं। जरा ध्यान से देखो बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं कि मान लो बच्चे ये एक त्रिभुज है, ध्यान से देखना बच्चे, एवरीबॉडी समझने की कोशिश करना। मान लो बच्चे इसमें तीन त्रिभुज है, इसमें क्या है बच्चे आपका तीन त्रिभुज है, ये आपका है, इसकी साइड यहां से लेकर बच्चे यहां तक मान लो ए है, ये बच्चे यहां से लेकर यहां तक क्या है आपका बी है, और ये बच्चे यहां से यहां तक आपका क्या है बच्चे सी है। ठीक है, यह आपका यहां से यहां तक ए, यहां से यहां तक बी और यहां से यहां तक बच्चे क्या है आपका सी है। तो देखो क्या इस त्रिभुज के जिसमें जितने भी त्रिभुज है क्या सबका वर्टेक्स सेम है, क्या इसमें जितने भी त्रिभुज है सबका शीर्ष सेम है? तो बिल्कुल बच्चे सबका शीर्ष सेम है, और सारे के सारे क्या बच्चे एक ही बेस पे है, सारे के सारे ट्रायंगल बच्चे आपको एक ही आधार अगर एक ही बेस पे दिख रहा होगा तो मतलब इस जितने भी त्रिभुज होंगे, यहाँ पे जितने भी बच्चे त्रिभुज होंगे, यहाँ पे जितने भी त्रिभुज होंगे, सबकी हाइट क्या होगी बच्चे, सबकी हाइट क्या होगी बच्चे, सेम होगी। अगर सबकी हाइट सेम होगी तो अगर ये बेस ए है तो बच्चे इसका एरिया भी क्या होगा, अगर बच्चे ये बेस ए है, अगर ये बेस बच्चे ए है तो इसका भी एरिया ए होगा, अगर ये बेस बी है तो इसका भी एरिया बी होगा, अगर ये बेस सी है तो इसका भी एरिया क्या होगा बच्चे, सी होगा। मतलब जो उसके आधार का रेशियो होगा वही बच्चे उसके एरिया का रेशियो होगा।
जो बच्चे उसके आधार का रेशियो होगा वही बच्चे उसके एरिया का रेशियो होगा। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। ठीक है बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं, अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं, ध्यान से देखो कि मान लो एक त्रिभुज है बच्चे यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आपसे कहता है यूं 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 और यूं, मान लो बच्चे अगर आपसे कहता है कि ये आपका है दो, इसका साइड बच्चे इतना दिया है दो के अनुपात में, ये बच्चे दिया हुआ है तीन के अनुपात में, पुनः ये दिया हुआ है बच्चे दो के अनुपात में, पुनः ये बच्चे आपका दिया हुआ है तीन के अनुपात में, पुनः ये बच्चे दिया हुआ है आपको दो के अनुपात में। ठीक है बच्चे, अगर आपसे ये बातें कहती है कि बच्चे ये वाला एरिया दो, ये वाली इतना से यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ से यहाँ तक की बच्चे दूरी दो, यहाँ से यहाँ तक की बच्चे दूरी तीन, पुनः यहाँ से यहाँ तक के बच्चे दो, दो, पुनः यहाँ से यहाँ तक के बच्चे तीन, और पुनः यहाँ से यहाँ तक के बच्चे क्या है दो है। तो अगर बच्चे ये बेस अगर दो है तो इसका एरिया भी कितना होगा दो हो जाएगा। ये बेस अगर तीन है तो बच्चे इसका भी एरिया कितना होगा तीन हो जाएगा। ये बेस अगर दो है तो इसका भी एरिया दो, ये तीन है तो ये भी तीन, और ये दो है बच्चे तो इसका भी एरिया क्या होगा, तो बच्चे इसका भी एरिया क्या हो जाएगा आपका दो ही आ जाएगा। ठीक है बच्चे, तो अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि टोटल एरिया 480 सेंटीमीटर स्क्वायर है, अगर टोटल एरिया बच्चे अगर आपसे कहा जाए कि 480 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तब उसके अकॉर्डिंग आप देखोगे कि ये आपका कितना है बच्चे, तो ये आपका दिया है पाँच, पाँच दस और दो बारह, यानी बारह हमारे अकॉर्डिंग एरिया आया, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 480 आ गया। तो बच्चे एक का मान कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा। मतलब अगर बच्चे इसका एग्जैक्ट एरिया पूछा जाएगा, एग्जैक्ट एरिया, तो 40 दूना 80, ये वाला एग्जैक्ट एरिया कितना हो जाएगा चार तिया बारह, एक सौ बीस, फिर सॉरी हाँ ठीक है बच्चे, आ, बारह चौक अड़तालीस ना, ठीक तो है बच्चे। पुनः ये कितना हो जाएगा बच्चे 80 हो जाएगा, पुनः ये आपका 120 हो जाएगा, और पुनः कितना हो जाएगा ये 80 आ जाएगा। तो ये आपका आ गया एग्जैक्ट एरिया। मतलब देखो इस सबसे जो हम लोग एरिया निकालते हैं, सेम बेस सेम वर्टेक्स से जो बच्चे हम लोग एरिया निकालते थे, चाहे half A B sine theta से जो एरिया निकालते थे बच्चे, हम लोग हमेशा रेशियो में निकालते थे। अब रेशियो के बाद उसने क्या किया, और पूरा अगर एरिया दिया है तो पूरे के साथ हमने रिलेट कर दिया, तो बच्चे क्वेश्चन का आंसर आ गया। उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर बचवा समझ में आ गया तो बचवा फटाफट कमेंट करो कि हाँ सर हमको समझ में आ गया, ताकि बचवा हम पुनः आगे बढ़ सके। ठीक है, तो जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताइए क्या आप सबको मेरी बात समझ में आ गई या अभी भी डाउट है।
बिना समय गंवाए हुए जल्दी से बताइए फटाफट। यस सर, सत्यम जी कह रहे हैं क्लियर है, धीरज कुमार जी क्लियर है, ओके। उम्मीद नहीं विश्वास रखिए सर, अच्छा उम्मीद नहीं विश्वास रखिए सर जी बिल्कुल। कोमा में जाने से बच गए सर, अच्छा लक्ष्मीकांत जी चलिए बहुत बढ़िया, ओके क्या बात है, सबको समझ में आ गया, मतलब बहुत तेज हो गए हैं क्या आप लोग आजकल। अफजल जी हाँ सर समझ गए हैं, ओके। चलो अब अगर समझ में आ गई बचवा तो पुनः आगे बढ़ते हैं, कहीं ध्यान से देखा। देखिए एकदम छोटा सा एक बेसिक सा क्वेश्चन पकड़ते हैं बच्चे, उसको पहले हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे, पुनः बच्चे उसके बाद हम लोग बच्चे आगे बढ़ेंगे। देखिए अगर बच्चे मैं आपसे कहता हूं, क्या कहता हूं बच्चे, कहता हूं, क्या कहता हूं बच्चे, कहता हूं कि अगर मान लो बच्चे कोई एक त्रिभुज है, ये आपका बच्चे ए, यह है आपका बच्चे बी और ये आपका सी, ये आपका बच्चे हो गया यहां से डी और ये हो गया बच्चे ई। जहां बच्चे कहता है कि जो डीई है वह पैरेलल किसके है बच्चे, तो डीई जो है वह पैरेलल है बच्चे बीसी के। इसका रेशियो दिया है बच्चे तीन अनुपात चार, ये वाला रेशियो कितना है बच्चे, तीन अनुपात चार दिया हुआ है, ठीक है। यानी एई के साथ एडी के साथ एडी के साथ इसका रेशियो है तीन अनुपात चार, ठीक है बच्चे। तो आपसे कहता है if area of, if area of triangle DEB, DEB is equal to मान लो दिया है 512 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो आपसे पूछा गया है बच्चे find the area of triangle, area of triangle ABC बराबर आपका कितना होगा। हाँ, एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी बराबर कितना होगा बच्चे, ठीक है। अब जरा ध्यान से बच्चे सुनो मेरी बातों को एवरीबॉडी। बच्चे सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, ध्यान से देखना बच्चे, अगर मैं आपसे कहता हूं सबसे पहले बच्चे अगर मैं आपसे कहता हूं कि इस वाले ट्रायंगल को जरा ध्यान से देखो। अब बच्चे जैसे देखो, जैसे जैसे मैं धीरे धीरे बढ़ते चला जाऊंगा ना, पीछे के सारा का सारा कंसेप्ट बच्चे इसमें आपको इंप्लीमेंट होता हुआ चला जाएगा। मैंने क्या आपसे कहा बच्चे कि जैसे जैसे अ, सं-, संजय जी आप क्या कहना चाहते हैं, मुझे कुछ समझ में एक्चुअली आया नहीं। <clears throat> ठीक है बच्चे, आप पुनः एकदम साफ सुथरा लिखिए, अगर आप कुछ कहना चाहते हो, अगर आपके मन में कुछ बातें हैं तो आप बता सकते हैं। ठीक है बच्चे, लेकिन मुझे समझ में नहीं आया कि आप कहना क्या चाहते हैं, एक बार एकदम साफ सुथरा बढ़िया से लिखिए। चैंपियन राउंड में आंसर स्पीड, अच्छा चलो कोई नहीं बच्चे। अब बच्चे आप लोग जरा ध्यान से सुनो मेरी बातों को। अगर बच्चे आपको मैं बताऊं कि याद करो मैंने आपसे कहा होगा कि बच्चे अगर किसी भी ट्रायंगल में अगर ये ट्रायंगल और ये दोनों लाइन आपस में अगर पैरेलल है तो बच्चे फिर इसमें क्या होता था, देखिए आगे हम जैसे जैसे बढ़ेंगे पीछे के सारा का सारा कंसेप्ट बच्चे आगे आपको रिपीट होता रहेगा। ये बातें आप हमेशा सीखिएगा और हमेशा जानने की कोशिश कीजिएगा कि जैसे जैसे बच्चे हम आगे बढ़ा पढ़ा रहे होंगे सेम उसी तरीके से पीछे के सारा का सारा कंसेप्ट आपको रिवीजन भी होता रहेगा। तो बच्चे जरा ध्यान से आप सुनो मेरी बातों को। अगर मैं आपसे कहूँ कि यह तीन अनुपात अगर चार है बच्चे, क्या है बच्चे, अगर यह तीन अनुपात चार है तो बच्चे अगर ये तीन है तो बच्चे इसका एरिया कितना होगा, नौ। कब? जब ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर होते थे। अगर आपको याद हो कि अगर साइड का रेशियो दिया है तो एरिया का रेशियो निकालने के लिए हम लोग क्या करते थे, तो एरिया का रेशियो निकालने के लिए बच्चे हम लोग स्क्वायर कर देते थे। तो ये तीन है तो तीन का कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तीन और चार कितना हो गया, सात, तो सात का स्क्वायर पूरा कितना होगा, उनचास। अगर पूरा उनचास है और ये नौ है तब उस कंडीशन में कितना होगा बच्चे, चालीस हो जाएगा। सिमिलरिटी से, किससे बच्चे, by the property of similarity. तो अब आप बच्चे मैं वही बात आपको समझाने जा रहा हूं कि बच्चे अगर ये लाइन इसके अगर पैरेलल है तो अगर ये तीन है बच्चे तो ये इसका एरिया कितना होगा, नौ हो जाएगा। तीन और चार कितना है, सात, तो सात का स्क्वायर उनचास, यानी पूरा एरिया कितना होगा, उनचास। अगर पूरा एरिया उनचास है तो ये वाला बच्चे एरिया कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। अब देखो D E B, D E B, D E B, अब जरा ध्यान से बच्चे एक चीज और देखना, ये पूरा एरिया कितना हो गया बच्चे, उनचास, और ये बच्चे पूरा एरिया आपका हो गया चालीस। अब बच्चे मैं आपसे कहूं D E B, D E B, D E B, ये है बच्चे आपका, जरा ध्यान से देखो। अब अगर बच्चे मैं आपसे एक बात कहूं, जरा ध्यान से देखना बच्चे, कि अगर छोटे वाले का एरिया बच्चे क्या हो गया, छोटे वाले का एरिया अगर 9 हो गया रेशियो में, तो पूरा एरिया कितना हो गया बच्चे, पूरा का एरिया आ जाएगा, पूरे ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा आपका 49। यही बातें मैंने आपसे बताई। अब बच्चे जरा ध्यान से देखो, सुनो मेरी बात को बच्चे, मतलब इसका एरिया कितना है, अगर इसका एरिया 9 है तो इस पूरे का एरिया कितना है बच्चे, इस पूरे का एरिया कितना है, जरा ध्यान से देखो बच्चे। अगर बच्चे इस त्रिभुज का एरिया 9 है, अगर बच्चे इस त्रिभुज का एरिया 9 है तो उस पूरे त्रिभुज का एरिया कितना है, तो बच्चे पूरे त्रिभुज का एरिया आपका है 49। अब बच्चे अगर मैं आपसे एक चीज और कहता हूं, अच्छा अब बच्चे जरा ध्यान से आप लोग सुनना मेरी बातों को बच्चे एवरीबॉडी। अगर बच्चे मैं आपसे कहूं, देखो बच्चे इस वाले ट्रायंगल को देखो, ध्यान से देखो, अब आपका यहीं से कंसेप्ट और दिमाग का ढक्कन सब खुलना चालू हो जाएगा बच्चे। अगर बच्चे मैं कहता हूं आपसे इस वाले को देखो, देखो बच्चे ये वाला ट्रायंगल यूं अगर आपको दिख रहा होगा, यूं पिंक कलर का ट्रायंगल दिख रहा है बच्चे, ध्यान से देखना बचवा, किसका ट्रायंगल, पिंक कलर का ट्रायंगल। कैसा ट्रायंगल बच्चे, पिंक कलर का ट्रायंगल। ये जो आपका पिंक कलर का ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में बच्चे इसका बेस किसके अनुपात में है बच्चे, तो बेस अगर तीन अनुपात चार है, बेस अगर तीन अनुपात चार है, बेस अगर तीन अनुपात चार है तो एरिया भी कितना होगा, एरिया भी बच्चे तीन अनुपात चार में होगा। एरिया भी बच्चे क्या होगा, तीन अनुपात चार में होगा। एरिया भी इसका तीन अनुपात चार में होगा। तो बच्चे तीन का मान कितना है, नौ, तीन तिया नौ, तो चार तिया कितना हो गया बच्चे, बारह हो जाएगा। अगर ये तीन तिया नौ, देखो बच्चे कितना गुना, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तो चार तिया बारह, मतलब जिस रेशियो में बेस होगा उसी रेशियो में हाइट हो गया, सॉरी जिस रेशियो में बेस होगा उसी रेशियो में बच्चे इसका एरिया हो गया, मतलब ये नौ हो गया और ये बारह हो गया, ये नौ है और ये बारह है। जब इसे काट कर आप देखोगे बच्चे तो पुनः ये तीन होगा और ये चार हो जाएगा। अच्छा बच्चे पूरा एरिया हमारे पास चालीस था, पूरा एरिया हमारे पास ये वाला चालीस था, चालीस में से अगर ये बारह है बच्चे तो ये कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। ये वाला एरिया कितना होगा, अट्ठाईस हो जाएगा। बस बात खत्म। उसने कहा डीईबी, डीईबी का एरिया कितना है आपके अकॉर्डिंग, तो डीईबी का बच्चे जो एरिया है हम लोगों के अकॉर्डिंग जो डीईबी का एरिया है बच्चे वह हमारे पास दिया हुआ है, हम लोगों के अकॉर्डिंग डीईबी का एरिया कितना है, बारह। तो बारह का मान कितना हो गया बच्चे, पाँच सौ बारह। तो बच्चे एक का मान तो बारह चौक अड़तालीस, यस नो, अब बारह नहीं कटेगा क्या एग्जैक्ट, नहीं कटेगा बच्चे शायद, मुझे लग रहा है ऐसा। <clears throat> कोई नहीं, छः से देखो तो बच्चे हम्म चार से काटते हैं बच्चे, चार तिया बारह, चार से बच्चे अगर काटोगे तो चार एकम चार, चार दूना आठ और चार अट्ठे बत्तीस, ऐसा ना बच्चे, यानी आठ दो दस एक ग्यारह, मतलब क्या हो जाएगा बच्चे, तीन का मान आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस, तो एक का मान कितना होगा एक सौ अट्ठाईस बटा तीन। और आपको बच्चे मान क्या करना है एबीसी, तो एबीसी का पूरा है उनचास, तो उनचास का मान हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस बटा तीन गुना उनचास, और यही बच्चे क्वेश्चन का आंसर है। तो कुल मिलाकर बच्चे मुझे जो समझाने वाली बात थी बच्चे, ये पाँच सौ बारह है, सोलह नहीं है बच्चे, भाई सबको दिख रहा होगा बच्चे कितना है ये पाँच सौ बारह है, ये पाँच सौ बारह है, ठीक है बच्चे। अच्छा पाँच सौ सोलह अपने घर से लेकर आ जाएंगे क्या करने के लिए, हाँ? मतलब पाँच सौ सोलह कर देंगे तो आ जाएगा, हद हो गई बच्चे। भाई जो दिया है हम तो उसी के अकॉर्डिंग बात बनाएंगे ना। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे, ठीक है बच्चे। तो, तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है बच्चे, ठीक है। चलो ये सर, अब बच्चे अगर आपको समझ में आ गया तो एक और क्वेश्चन जरा ध्यान से आप लोग देखिए बच्चे, एक क्वेश्चन आप लोग और देखिए, पुनः उसके बाद पुनः हम लोग आप लोग अपने क्वेश्चनों पे चल रहे होंगे। बच्चे एक क्वेश्चन है, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखना, पहले बेसिक कंसेप्ट क्लियर करो। ये बच्चा आपका एक सर्कल दिया हुआ है जिसमें बच्चे यहां से एक टेंजेंट, एक स्पर्श रेखा खींची गई है यू। ये इसका क्या है बच्चे, डायमीटर है, सॉरी सेंटर है, और ये हो गया बचवा इसका, हाँ ले, ये हो गया ए, ठीक है बचवा, ये हो गया ओ, ये हो गया बचवा क्या डी, हाई बचवा का है सी, और हाई बचवा का है बी फॉर बॉम्बे। बचवा जो दिया गया फिगर है इसमें कहता है कि जो सर्कल है इस सर्कल का बच्चे रेडियस जो दिया हुआ है वह कितना है बचवा, रेडियस दिया हुआ है टेन सेंटीमीटर। रेडियस का है रे बचवा, तो रेडियस है टेन सेंटीमीटर, ठीक है, रेडियस टेन सेंटीमीटर है तो दिक्कत क्या है। पुनः आपसे कहता है बच्चे जो बीसी की लंबाई है, जो आपका बच्चे बीसी की लंबाई है, जो आपका बीसी की लंबाई है ट्वेंटी, हाँ, जो आपका बच्चे दिया हुआ है बीसी की जो इसमें लंबाई है बच्चे वह कितना दिया हुआ है, तो रेडियस बच्चे आपका आ गया 10 सेंटीमीटर। जो आपका बीसी की लंबाई है वह आपका दिया है 24 सेंटीमीटर। कितना दिया है बच्चे, 24 सेंटीमीटर दिया है। तो find the area of, area of triangle AOC, area of triangle AOC का मान ज्ञात करना है। Area of triangle AOC. Sir circle N लग नहीं, अबे तू मत दिमाग लगा यार, सर्कल लग रहा हो या नहीं लग रहा हो, ठीक है, बस तू भावनाओं को समझ कि ये सर्कल है, है ना। चलो, तो एओसी का एरिया आपको ज्ञात करके बताना है बच्चे। इसका मतलब ये है कि यहां से यूं टुक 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 ऐसे खींच देंगे यहां से बच्चे, और यूं टुक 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 ऐसे खींच देंगे, तो बच्चे ये वाला जो ट्रायंगल है, जो बचवा ये वाला ट्रायंगल है, कौन सा वाला ट्रायंगल बचवा, ये वाला जो ट्रायंगल है, कौन सा बचवा, ये वाला, इसका हमें बताना है कि बच्चे इसका एरिया क्या होगा, कितना होगा, इसका एरिया क्या होगा बच्चे, तो इसका एरिया क्या हो सकता है। चलिए योर टाइम स्टार्ट नाउ। क्या आप लोग सॉल्व करेंगे या मुझे बताना पड़ेगा? जल्दी से बताइए, समय नहीं है, थक गए बचवा बहुत जल्दी, फटाफट बताओ क्या होगा हो आंसर, बहुत दिक्कत। आई आई लिख देते हैं, देखो आई बीसी जो है ना, आई बीसी दिया हुआ है 24 सेंटीमीटर, ठीक बा, और सर्कल का जो रेडियसवा है वो रेडियसवा कितना है, तो रेडियसवा है 10 सेंटीमीटर। चलो यूं इसको गायब कर देता हूं, छुक छुक मंतर काली, छुक छुक मंतर काली, है ना, और यूं छुक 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 खत्म। <coughs> का हो लक्ष्मीकांत जी, हाई नोट्सवा को साइड में रखे हैं का कि खट से आंसर देख के बता दिए हैं? हाँ लक्ष्मीकांत हिमांशु जी, हमको तो साफ साफ समझ में रहा है बहुत गलत कर रहे हैं, है ना। हाई नोट्सवा को बगल में लेके बैठे होंगे, आप फट से आंसर देखे होंगे, आप खट से आंसर बता दिए होंगे। देखो बच्चे, सबसे पहली बात, अब आप लोग ध्यान से सुने क्योंकि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। बच्चे अगर मैं आपसे कहता हूं कि यह एक सर्कल है और यहां से बच्चे अगर एक टेंजेंट खींचा जाता है और सेंटर से, देखो जब मैं सर्कल पढ़ाऊंगा तो ये सारी बातें बताऊंगा, लक्ष्मीकांत, लक्ष्मी दीदी तेज बना रही है। अरे लक्ष्मीकांत हिमांशु है, लड़के का नाम है भाई। लक्ष्मीकांत हिमांशु दीदी तुम्हारी कब से हो गई यार? अभी वो तो भैया होगा ना तेरा। अब जरा ध्यान से देख, अगर मैं बच्चे बात करूं आपको, जरा ध्यान से देखो कि अगर किसी भी सर्कल में अगर एक टेंजेंट खींचा जाता है और यहाँ से इसको मिला देते हैं बच्चे, टेंजेंट से अगर सेंटर को मिलाएंगे तो 90 डिग्री का एंगल बनेगा बच्चे। क्या बनेगा कि 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ऐसे करती है। तो बच्चा बच्चे इसका मतलब ये हो गया कि अगर बच्चे, अगर बच्चे ये वाला जो है, अगर बच्चे ये वाला, भाई मैंने ये एक चीज तो देखा है कि अगर मैं कोई भी क्वेश्चन दे दूं, अगर बच्चे वो क्विज में है तो कोई बच्चा ए मारता है, कोई बच्चा बी ऑप्शन मारता है, कोई बच्चा सी मारता है, किसी न किसी का तो लग ही जाएगा। ठीक है। अब यार सत्यम डट जा तू लोग, ठीक है, सत्यम धीरज सब जैसे कि अब डट जाओ और पढ़ाई कर चुपचाप, ठीक है, ज्यादा दिमाग मत लगाओ। बच्चे जरा ध्यान से देखो कि अगर सेंटर से ये मिला हुआ है तो बच्चे ये कितना होगा, ये 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। और 90 के सामने वाला ये पूरा का पूरा बच्चे क्या होगा, तो बच्चे 90 के सामने वाला यह पूरा का पूरा बच्चे क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस यानी कि कर्ण हो जाएगा। हाइपोटेनस बच्चे यानी कि कर्ण हो जाएगा। तो जरा ध्यान से आप लोग सुनो मेरी बातों को। अगर बच्चे मैं आपसे कहूं कि देखो ये 10 है और ये 24 है, तो ये बच्चे ये पूरी लंबाई कितनी होगी, 26 हो जाएगी। कैसे, तो देखो बच्चे 5 12 13 ट्रिपलेट होता है, 5 12 13 ट्रिपलेट होता है, 5 12 13 ट्रिपलेट होता है। क्या होता है बच्चे, 5 12 और 13 ट्रिपलेट होता है। तो 5 दूना 10, 12 दूना 24, तो 13 दूना क्या हो गया, 26। ज्यादा अगर किसी बच्चों को दिक्कत है कि सर जी ये 26 कैसे आया, तो अंडर रूट ऑफ 10 के स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर, ठीक है। अरे हाई कर लेगा ना हो, हाई हाइपोटेनसवा है तो हाई कर्णवा है, तो क्या करोगे, कर्ण बराबर ना होता है अंडर रूट ऑफ लंब के स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, समझे। तो इससे आपका आ जाएगा। अब बच्चे जरा ध्यान से आप सुनो मेरी बातों को कि अगर ये रेडियस 10 है तो बच्चे ये भी रेडियस कितना होगा, 10, क्योंकि बच्चे रेडियस तो ये भी है, रेडियस तो ये भी है और रेडियस ये भी है। अब क्या है बच्चे, अब क्या है बच्चे, मुझे इसका एरिया चाहिए, मुझे चाहिए कच का बच्चे, मुझे इसका एरिया चाहिए। हाँ मैंने क्या आपसे कहा बच्चे कि मुझे इसका एरिया चाहिए। तो बचवा एक चीज जरा ध्यान से देख, क्या कर बचवा, ध्यान से देखो एक चीज बच्चे, इस वाले ट्रायंगल को जरा आप लोग गौर तलब कीजिएगा। क्या कीजिएगा बच्चे, गौर तलब कीजिएगा। हाँ देखो यूं यूं और बच्चे यूं, क्या बच्चे यूं, यूं और यूं बच्चे, इतना इतना सा देखो बस। इस बच्चे ट्रायंगल में रेड कलर का ट्रायंगल है ये बच्चा, देखो जरा ध्यान से, क्या इस पूरे ट्रायंगल का बेस सेम है? क्या इस पूरे ट्रायंगल का बेस सेम है? बिल्कुल बेस सेम है बच्चे। और बच्चे इसका एक वर्टेक्स जो है इस दोनों ट्रायंगल का, देखो अरे त्रिभुज को पलट, अब हम लोग बोर्ड तो नहीं पलट सकते ना बच्चे, ठीक है, हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या डायग्राम को हम पलट के सीधा कर सकते हैं? किससे होगा?
तीसरा जो आपको पलटना है उसको सिलेक्ट करें पूरा पलटना
ठीक है, अब
आठ सौ मान लीजिए। बना अब कितना ज़्यादा
ओके, अब क्या करें,
बस इतना ही करना है।
ट्रायंगल को पलट दिया। अगर जरा ध्यान से आप देखो तो बच्चे मैंने क्या किया, इस ट्रायंगल को पलट दिया, तो अब आपको साफ साफ दिख रहा होगा। हाँ पलट सर हम अपनी कॉपी पलट दिए, तो बच्चे कोई दिक्कत ना है, तू अपनी कॉपी पलट दिया तो मैंने भी क्वेश्चन को पलट दिया। अब जरा ध्यान से देख बच्चा कि बच्चा क्या है ये, ये है बच्चा आपका दस और ये है बच्चे आपका छब्बीस। तो बच्चे छब्बीस और दस है तो इसका रेशियो कितना होगा, ये अगर रेशियो में बच्चे आएगा पांच तो यह बच्चे रेशियो में कितना होगा तेरह, मतलब तेरह है तो इस पूरे का एरिया तेरह होगा और इस पूरे का एरिया कितना होगा बच्चे, इसका एरिया हो जाएगा पांच। इसका एरिया तेरह और इसका एरिया पांच, इसका एरिया तेरह, इसका एरिया पांच। उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे। अब चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे, पुनः क्वेश्चन को वहीं पे ले आते हैं।
हो गया हो गया।
कहाँ आ गया, बीच में आ गया ना,
अब अब
ठीक है बच्चे। अब जरा ध्यान से बच्चे आप लोग सुनना मेरी बात कि ये आपका दस है और ये आपका छब्बीस है, ये दस है और ये छब्बीस है, मतलब इसके जो बच्चे एरिया का रेशियो होगा यह कितना हो जाएगा, पांच अनुपात तेरह आ जाएगा। मतलब इसका एरिया अगर बच्चे पांच हो रहा होगा तो इसका अच्छे एरिया कितना होगा, इसका एरिया तेरह हो जाएगा। अब देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसका एरिया मैं एग्जैक्ट निकाल सकता हूं बच्चे, ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसका एरिया मैं निकाल सकता हूं किसका, Half base into height, base आपका 24 है और हाइट कितनी है बच्चे? 10। तो बच्चे 2 से भाग देंगे 12, यानी कि आ जाएगा 120 सेंटीमीटर स्क्वायर। मतलब 13 वाले का एरिया 13 नहीं है, कितना है बच्चे? 120 सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो आप ध्यान से सुनना बच्चे मेरी बातों को कि 13 का मान 120 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो एक का मान 120 बटा तेरह, और आपसे किसका मान निकालने को कहा गया है? 5 का। तो बच्चे 5 का मान कितना हो जाएगा? बारह पंचे साठ, यानी कि छह सौ बटा तेरह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो उम्मीद है आप सारे बच्चे इन बातों को समझ गए होंगे। ठीक है बच्चे, क्या सारे बच्चों को मेरी बात समझ में आ रही है कि इसका एरिया 5 और इसका एरिया 13 क्यों आया? बच्चे क्या सारे बच्चों को ये बात मेरी बात समझ में आ रही है कि इसका एरिया 5 और इसका एरिया 13 कैसे आया? अब मैंने इसका एरिया निकाल दिया बच्चे, कुछ नहीं किया। देखो ये 10 था और ये 26 था, तो 10 यानी कि 5 और 26 यानी कि बच्चे 13। मतलब अगर ये 5 और 13 में है, अगर बच्चे ये 5 और 13 में है, तो मतलब ये हो गया बच्चे कि इसका एरिया भी क्या होगा, इस, इसका एरिया भी 5 और 13 के रेशियो में होगा। मतलब अगर ये 5 होगा तो ये वाला 13 हो जाएगा। ये समकोण त्रिभुज था बच्चे, यह राइट एंगल ट्रायंगल था, तो इसका एरिया मैंने निकाला हाफ बेस इंटू हाइट, तो आ गया बच्चे आपका कितना, 120, यानी 13 का मान 120 है, तो 5 का मान निकाल दिया और यही क्वेश्चन का आंसर है गया। क्या सारे बच्चों को मेरी बात समझ में आई? जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ एवरीबॉडी, बिल्कुल समय की बर्बादी नहीं कीजिए, जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ बच्चे, क्या सबको मेरी बात समझ में आ रही है या किसी बच्चों को डाउट है? फटाफट बताओ, जल्दी से कमेंट करो बच्चे। हाँ गुरुजी समझ में आ गया, गुरुजी क्लियर हो गया। कोई भी बच्चे तो फटाफट सारे के सारे बच्चे मुझे कमेंट करके बताओ, 1% की भी दिक्कत मत करो। गुड, सबको समझ में आ गया, समझ में आ गई, ठीक बा। तो सुना, कल पुनः मुलाकात करत हैं, ठीक है, इससे जस्ट आगे के क्वेश्चनों के साथ, क्योंकि बच्चे आज का क्लास आपका समाप्त होता है, तो पुनः हम लोग मुलाकात करते हैं कल। ओके भाई, बाय बाय, टेक केयर।